हर हर महादेव, नमस्कार, कल्यूप पर्थम चरण में आपका स्वागत है, आसा करता हूँ, आप लोग भी बहुत अच्छे होंगें। नित्रों, आज हम इस वीडियो में एक जवर जश्ट घरेलू उपाय दे रहा हूँ, यह उपाय साधी सुदा ब्यक्तियों के लिए है, जो ब्यक्ति संभोग किरिया में सफल नहीं हो पाते हूँ, सिग्रपतन रोग का सिकार बन जाते हूँ, उनके लिए यह अमरीच के समान है, इस उपाय से ना मर्द भी मर्द बन जाते हैं। तो साथियों, आज कल अपना संभोग सक्ति बढ़ाने के लिए, लोग एप्सूल, टबलेट, खा खा कर अपने संभोग सक्ति को बढ़ाते हैं, लेकिन इयाह एक तरह से शरीर का हानिकारक है, लेकिन मजबूरी में लोगों को खाना पड़ता है, और इयाह रोग सभी ब्यक्तियों को नहीं होता है, सभी ब्यक्ति सिग्रपतन के सिकार नहीं होते हैं, तो साथियों, आज हम ऐसा उपाय दे रहा हूं, योकी बेलपूर सहज और सरल है, और सिग्रपतन रोग से शुकारा मिल जायेगा, और आप अपने जीवन का घरपूर आनन उठा सकते हैं, तो मित्रों इसके लिए आपको घीत कुमारी या गवार पठा बोलते हैं, घेकुआर बोलते हैं, यह लोग अपने घरों पर लगा कर रखते हैं, यह आरुवेदिक में फेमस है, और इसका पवधा अराम से फूलों की नर्शरी में मिल जाती हैं, तो आप लाकर लगा भी सकते हैं, यह आपके आसपास हो, तो आप ले सकते हैं, तो सबसे पहले चले हम उस पवधे को दिखा दूँ, तो मित्रों यही वह घ्यकुआर का पवधा है, तो आप उसमें से एक पत्ता को तोड़ के लाना है, देखिए वही है, मैं इसको काटके टूकड़ा बना दिया हूँ, तो मित्रों इसके अंदर गुदा होता है, देखिए यह गुदा, इसको जब फाड़ेंगे ऐसे तोड़ेंगे नो तो मित्रों इसमें से गुद्धा निकलेगा देखिए ये गुद्धा है देखिए तो इस गुद्धा को आप थोड़ा निकाल लीजिए दो तिन चमच के बरावर और उसको मसल के हलुआ के जैसे बना लें और देशी गुड़ देखिए यह ही गुड़ है जो गन्य से बनता है यह तरह तरह के इसके क्वालिटी होते हैं कहीं गोल गोल तो कहीं चाकी कहीं किसी तरह से हर एक एरिया का अलग अलग वो इसका मसल के बारिक करके रख लें और एक गिलास गुन-गुना पानी कर लें यानि हलका गरम और जो आप इसका हलुआ बनाये हैं दो चमच गरम पानी में डाल लिए हलका गरम और एक चमच गूर और मिला के संधिया के समय इसे एक आप पी लें खा लें मित्रों यह इतना संभोग सक्ति को बढ़ाता है उतेजना को बढ़ाता है यह बाजी करण और सधी है आपके फसीने छूट जाएंगे आपकी जो टाइमिंग है कई गूना बढ़ जाएगी अगर आप चाहते हैं कि हम ज्यादा से ज्यादा अपना पाउर को बढ़ा लें तो सुबह साम दोनों टाइम कर दें फिर देखें इसका चमच का आप इतना सक्ति साली बन जाएंगे कि आपका टाइमिंग पहले से कई गूना और छक्के छूट जाते हैं तो मित्रों यहां उपाय बड़ी ही सक्ति साली है और बेलकुल सहज और आसान हैं अगर आपके यहां पाउधा नहीं है तो फूलों की नर्शरी से लाकर लगा लें यहां पाउधा बहुत जल्दी तयार होता है और आप अपने संभोग सक्ति को बढ़ा सकते हैं और इसके साथ मित्रों यह जो इसका अंदर का सफेद वाला गुदा है इसको अपने गुप का स्थान पर यानि लिंग पर लगाने से लिंग लंबा भी होता है और मोटा भी होता है यह इतना गुणकारी है इसकी चमतकार इतना है जितना भी हम कहें सब छोटा ही पड़े तो मित्रों आप इस परियोग से आप अपने सिग्रपतन रोग को कोशों दूर भगा सकते हैं और जीवन का भरपूर आनन उखा सकते हैं सन्विंदा होने की बिमारी दूर हो जाएगी कैसी बिमारी है कि किसी किसी ब्यत्ती को जीवन नर्क बना देता है जिसको ना मर्द कहते हैं तो विडियो के कमेंट बक्स में जय सिरराम जरूर लिखें तो विडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हैं तो इस विडियो में इतना ही और हमें देजे इजाजत नमस्कार